तो दोस्तो आज 27 अगोस्ट 2023 कल 28 अगोस्ट मंडे से एक निया ट्रेडिंग विक शुरून जा रहा है जैसे कि लास्ट ट्रेडिंग विक पे बजार पे थोड़ा बहुत कमजोरी देखने को मिला खास करके थर्जडे और फ्राइडे की दिन स्पेशली फ्राइडे के दिन 5050 क्लोजिंग दिया 19,255 पॉइंट पे करीब 0.62 परसें गिरावट के साथ तो बात करेंगे इस वीडियो पे कुछ important key factors कुछ important news क्यूपर जो की upcoming trading week पे बजार को trigger कर सकता है तो दोस्तो इस बारे में आपका क्या राय है comment box में comment करके जरूर बता अब चलिए करके जो important key factors है आपके सामने में present करता हूं तो सबसे पहला and most important key factor कल यानि सोंबार के लिए दोस्तो रिलाइंस की 46 AGM है AGM मतलब annual general meeting और इस बार दोस्तो AGM बहुत ज्यादा खास इसलिए भी होने जारा है क्योंकि रिलाइंस इंडिस्ट्री अपना एक financial service के उपर कुछ ना कुछ धमा केदार announcement हो सकता है जैसे कि आप देख से तो यह सारे चीज़ हमें कल देखने को मिल सकता है तो कल देखे AGM का update जैसे ही आ जाएगा तुरूंत मैं आपको वीडियो के से शेयर कर दूँगा अब बात यह है कि रिलाइंस इंडिस्टी का वेटेज क्योंकि निफ्टी फिप्टी में बहुत जादा है तो कहीं न कहीं रिलाइंस के उपर भी कल definitely नजर होना चाहिए क्योंकि कल इंडिया का गौटर वन की जीटी पी डेटा तो जैसे की लास्ट कोटर में देखा था की इंडिया का जीटी पी आया था मतलब क्वाटर फोर में 6.1 इस बार दोस्तों आर्बी आई का एस्टी मेट है कि एप्रॉक्सिमेटली एट परसन के आस पास नंबर होने का चांस जै आप और यह कब आएगा दोस्तों यह देखे 31st August मतलब आज होगा आपका 27th 28 कल सोंबार 29 30 31st तो आपको यह देटा देखने को मिल जाएगा तो आपके इस पर काफी ज्यादा है 8% अगर 8% से भी ज्यादा हुआ तो कहिने के मार्केट में उसका एकदम से पॉजिटिव सेल्स का डेटा हो गया इसको मिला कि जो टोटल इंटैनेशन का या पी हम वह दोस्तों आपको एक स्ट्रक्चर मिल चाहेगा क्योंकि लास्त तीन महाने पर आपने देखा लगा ता ड्रॉब देखने को मैं लाकि क्योंकि आमने देखा जून महाने पर देखे 57.8 था उसके पहले हमने देखा में की महने पर जो कि एकदम पीक में था हाइस में था 58.7 लास्ट कि अगर हम बात करें जुलाइ के महने पर अब देख सेक्टों यह डेटा 57.7 के आसपास कहीं नोख करें दोस्तों इस बार अगर थोड़ा बहुत बेटर हो गया या बोल से थोड़ा बहुत गेन किया तो कहने के मार्केट के लिए भी काफी पॉजिटीब एक सिगनल भेजा जाएगा तो डेफेनेटली इस बज़े से पीमाई जो डेटा आएगा मैनुफेक्चरिंग पीमाई कब आएगा फर्स सेप्टेमबर के दिन यहीं फ्राइडे के दिन इसको बड़ भी आपका कड़ी नजर होना चाहिए और सबको में एक छोटा सा रिक्वेस्ट करूंगा चलते यहलते कि चैनल को सब्सक्राइब करके जरूर रखें जैसे ही सारी यह सारी अपडेट्स आज तरह में आपको वीडियो के साथ शेयर खर तो का अब जैसे कि इंडिया का जीटीपी डेटा आउट होगा उसके साथ-साथ यूएस का भी जी इटी पी का एक एस्टीमेट आउट ओनाम नहीं इस दीपटीटविचलिए तो आगोस्ट के दिन तो यह भी बहुत इंपोर्टेंट होने जारे क्योंकि आपको तो मालूम ही होगा कि यूएस में अगर कुछ भी हो जाता है जाए मार्केट में गिरावट या तेजी तो कहिने के यह स्वभां इंडियार मार्केट इसका कैने की इंपक्छ देखनी को मिल सकता है और लास्ट कूछ टैम से ज्टेंडिबी में थोड़ा बहुत प्रोग्रेस अमें देखने को मिला था जैसे का आप देख सेखते हो कि क्वार्टर वां वहां तो इस बार आशार रखते हैं कि थोड़ा बहुत इंक्रीज होने के चांस है यूएस के अंदर नेक्स्ट अगर हम बात करें एफाइस का फ्लोट है कि एफाइस ने तो लगातार सेल हमें देखने को मिला इंडिया मार्केट में एक दो दिन को छोड़के तो ऐसे करते गए तो अभी देखें अगर थोड़ा बहुत बाउंस बैक हुआ तो कहिने के एफाइस का फिर से इंफ्लो आपको देखने को चांस है नेक्स्ट अगर हम बात करें अच्छा ग्लोबाल मार्केट यहां पर कुछ इंपर्टेंट इवेट्स को बत हमने बात कर लिया ग्लोबाल मार्क थोड़ा गिर जाता है तो उसकेस में जो लगाता रेपोरेट हाइक हुआ यहां पर यूएस के अंदर वो कहीने के दोस्तों होल्ट कर सकता है तो यह काफी पॉजिटिव संकेत के बाद ही हमने देखा दोजोंस के अंदर भी देखें एकदम से गिरावाट हुआ पहले अचानक से गिरावाट फिर टेक एकदम से रिकावरी देखने को वाले इस सिगनल के वाज़े से जहां पर डॉजन्स क्लोजिंग देखें और नेस डेक के अंदर भी अल्मोस्ट एक परसंट के आसपास 0.94 परसंट के साथ क्लोजिंग देखने को मिला तो कहीने के दोस्तों ग्लोबाल मार्केट भी थोड़ा थोड़ा में बाउंस बैक देखने को मिला और उसके साथ नमारे गिफ्ट निफ्टी गिफ्ट निफ्टी भी फ्राइडे बारा बज़े के आसपास क्लोजिंग भी दिया देखें 19,388 पर जो की निफ्टी 50 जहां पर क्लोजिंग दिया थ जो की आज रात की सारे 10 वजी की वीडियो में डिसकस करेंगे साथ इसके बीच में बहुत āमपटेन अपडेट साइगा मार्केट प्रेटिक्शन वाला पार्ट टीक है एक सारह करेंगे तो प्लीज चेनल की साथ जुरे जरूर रहना और साथ ही में सारे 10 की वीडियो से अच्छी अप्डेट है यह आज का लेटेस्ट अप्डेट पहले अब न्यूस का यह देखिया आज 27 तारीक दो बहर दो बच के 10 मीट पे तो न्यूस का हेडलान कुछ ऐसा है अधानी पोर्ट के लिए खास करके यह अच्छी अप्डेट है अधानी आइंग ग्रीक इंडिया एक्सपोर्ट बाउन फोर्यूरो ग्रीक मीडिया ने यह दोस्तों मेंशन कि अपने स्टेट में में बहुत अच्छी अप्डेट है अधानी पोर्ड जो अपने व्यापर को एक्स्पैंड कर रहा है बाहर इंटरनेशनल एक्सपैंड कर और कहींगे बाहर की जो य ऑफिशल अपडेट है बट पक्का अपडेट नहीं है इसा हो गाई एक हिंट टाइप का दिया है कि यहां पे जो आदानी पोर्ट है वहां पे ग्रीट मतलब ग्रीस हो गया आपका बेसिकली ग्रीस में जो लोग रहता है या वहां पे जो लेंगवेज उसको ग्रीक बोला जा रिपोर्ट का सब्मिशन आया तो कहिंने के 29 तो बहुत इंपोर्टेंट होने जा रहा है जिनको नहीं मालू मैं थो आपको यहां पढ़के सुना था हूं तो सेवी ने उस टाइम फ्रेम के भीदर जो कि अपना यहां पे जो कारोबार चल ला था वह कंप्लीट नहीं कर पा तो हैर दा केस ओन 29 अगोस्ट 29 मतलब परसू मंगलवार के दिन तो कहीं नहीं देखे सेवी के तरफ से अगर पॉजिटीव अपडेट आ जाता है मतलब कोई भी ट्रांजेक्शन से लेटेट कोई भी वाइलेशन हो गया कोई गाइडलेंस या रूल्स ब्रेक हो गया ऐसा अगर बंप पतेजिमत आप सोच भी नहीं सकते जिस रफ्तार से गिरा उससे दुगनी रफ्तार से मूबेंट उपर की तरफ आ सकते है तो जिस बैसे कल से आपको थोड़ा-थोड़ा हल चल्चल अदानी ग्रूप के शियर में देखने को मिल जाएगा तो कल जिस बैसे अद